अब हमें बेहद खुशी है कि एक बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर और स्पिरिचुअल काउंसलर राजयोगिनी बीके उषा दीदी हमारे साथ जुड़ रही हैं। आप Brahma Kumaris हेडक्वार्टर्स में senior Raj Yoga meditation teacher cum management trainer हैं। आपने भारत के महान महाकाव्यों रामायण और श्रीमद् भगवद गीता पर गहन शोध किया है और उसे सहज भाव से स्पष्ट करके जनमानस को इससे ज्यादा से ज्यादा लाभ देने के प्रयास करती हैं। आपने अलौकिक वक्तव्य द्वारा जन जन को लाभ देने के प्रयासरत रहती हैं। सभी वर्ग आपके मनन चिंतन से लाभान्वित होते हैं। राजयोगी बीके उषा दीदी जी से अनुरोध करती हूँ कि अपने मनन की बात हमारे समक्ष रखें।
लेकिन अब आवश्यकता है कि खाली शारीरिक सशक्तिकरण न हो, यानी फिजिकल इम्यूनिटी खाली न हो। फिजिकल इम्यूनिटी तो बहुत जरूरी है वर्तमान समय में, लेकिन फिजिकल इम्यूनिटी के साथ साथ हम यही कहेंगे स्पिरिचुअल इम्यूनिटी भी बहुत जरूरी है। मेंटल इम्यूनिटी भी हमारी बढ़ाने की आवश्यकता है, क्योंकि व्यक्ति की फिजिकल इम्यूनिटी का भी आधार मानसिक इम्यूनिटी है और आध्यात्मिक इम्यूनिटी है। जितनी आध्यात्मिक क्षमता हमारी अधिक होगी, अर्थात आत्मा सशक्त होगी, उतना उसका मनोबल पावरफुल होगा। और कैसी भी हालातें हो, लेकिन मनोबल अगर है तो शारीरिक रीति से भी व्यक्ति अपने आप को सुरक्षित रखते हुए हर कार्य के अंदर सफल हो सकता है। तो आध्यात्मिक सशक्तिकरण के लिए क्या जरूरी है? आज यही Inner Empowerment की जब बात करते हैं तो स्पिरिचुअल इम्यूनिटी बहुत कार्य करती है और स्पिरिचुअल इम्यूनिटी का पूरा आधार है आध्यात्मिक ज्ञान, स्पिरिचुअल विजडम। कहा जाता है नॉलेज इज पावर, ज्ञान शक्ति है। हाँ, ये जरूर है कि जिस कार्य में आप हैं वो ज्ञान भी जरूरी है, लेकिन उसके साथ साथ आध्यात्मिक ज्ञान बहुत आवश्यक है। और वो आध्यात्मिक ज्ञान से जो आंतरिक शक्ति हमें प्राप्त होती है वो ऐसे ही है जैसे कोई स्थूल भोजन हम स्वीकार करते हैं, अच्छा पौष्टिक भोजन स्वीकार करते हैं तो कैसे हमारी फिजिकल इम्यूनिटी बढ़ती है, ठीक इसी तरह जितना आध्यात्मिक ज्ञान को स्वयं के अंदर ग्रहण करते जाएंगे तो वो ज्ञान भी शक्ति का कार्य करेगा और हमारी आत्मिक शक्ति को विकसित करता है, जो आज के युग में बहुत आवश्यक है, या मैं कहूंगी आने वाले समय के लिए भी बहुत बहुत उपयोगी है। क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं, मानते हैं कि आने वाला समय कैसा होगा। दिन प्रतिदिन समय नाजुक होता जा रहा है, परिस्थितियां, समस्याएं, तनाव के अनेक कारण बढ़ते जा रहे हैं। और ऐसे समय में अगर हमें कार्य कुशलता अपनी चाहिए तो वो कार्य कुशलता कहाँ से प्राप्त होगी? जितनी व्यक्ति के पास आध्यात्मिक शक्ति होगी, आध्यात्मिक ज्ञान का पावर होगा, तो वो पावर बैंक से ही हमारी ये आत्मिक शक्ति विकसित होती है। और तब जाकर के कैसे भी समय परिस्थिति हो उसके अंदर उन हालातों में भी आप कार्य कर सकेंगे। इसीलिए कहा आध्यात्मिक ज्ञान बहुत आवश्यक है। श्रीमद् भगवत गीता के अंदर ये बात बहुत स्पष्ट हमें देखने को प्राप्त होती है कि अर्जुन जैसा एक वीर योद्धा जिसने अनेकों युद्ध जीते, परंतु जब महाभारत का समय आया तो कहीं ना कहीं वो भी दिल शिकस्त हो गया, उसका मनोबल भी टूट गया, वो भीतर से अपने आप को सशक्त महसूस नहीं कर रहा था और इसीलिए इसने अपने शस्त्र छोड़ दिए। भगवान से विनती करने लगा, मुझे ये युद्ध नहीं करना है। निराश, हताश, दिल शिकस्त होकर के वो अपने आप में जैसे युद्ध करने से पहले ही हार गया हो, ऐसा फील करने लगा। तब भगवान ने उसको आध्यात्मिक ज्ञान दिया और आध्यात्मिक ज्ञान के साथ-साथ योग सिखाया। योग का मतलब खाली फिजिकल एक्सरसाइज या योगासन करना, उसको योग नहीं कहा जाता है, क्योंकि भगवान ने अर्जुन को कहीं पर भी योगासन नहीं सिखाए, एक्सरसाइज नहीं सिखाई। इसका मतलब आध्यात्मिक ज्ञान और योग का अर्थ है ध्यान, यानी मन की एकाग्रता को विकसित करना। वर्तमान समय में अगर देखा जाए, जिन हालातों से व्यक्ति गुजरता है, नेचुरल है जो हालातें आप प्रैक्टिकल देखते हैं समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर, वो अंदर से आपको कई बार दिल को कमजोर भी कर देती है। कई प्रकार से आप शिकार भी होने लगते हैं कि आपके मन के अंदर भी अनेक प्रकार के नेगेटिव विचार भी आते हैं, व्यर्थ विचार भी आते हैं, जो और भी आत्मा की शक्ति को क्षीण करता है। तो इसीलिए आवश्यकता है कि आध्यात्मिक ज्ञान के साथ-साथ मेडिटेशन, ध्यान, क्योंकि जितना हम ध्यान का अभ्यास करते हैं वो ध्यान से हम अपनी आंतरिक एकाग्रता को विकसित करते हैं और उस एकाग्रता की शक्ति से हर प्रकार की परिस्थिति में सही क्या है, गलत क्या है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसको स्पष्ट रीति से समझ सकते हैं और उस अनुसार कदम उठाते हैं तो आगे बढ़ना सहज हो जाता है। नहीं तो स्वाभाविक है कि अगर व्यक्ति का मनोबल टूटता है, व्यक्ति भीतर से अगर कमजोर हो गया, नाजुक हो गया, तो उस समय के साथ वो चल नहीं सकता है। इसीलिए आध्यात्मिक ज्ञान, मेडिटेशन अर्थात मन की एकाग्रता को विकसित करना, जितनी एकाग्रता हमारी बढ़ेगी मन की रचनात्मक शक्तियां कार्य करती है। और आज मीडिया के फील्ड के अंदर उत्कृष्ट मीडिया को ले आने के लिए नेचुरल है कि रचनात्मक तरीके, रचनात्मक विधियां अपनानी होती है। और अगर मन की एकाग्रता है, आध्यात्मिक रीति से आत्मा सशक्त है, आंतरिक सशक्तिकरण जितना हमारा होता है उतना ही हमारी कार्य कुशलता, कार्य क्षमता बढ़ जाती है। इसीलिए तो कहा जाता है कि योग से कार्य कुशलता बढ़ती है, कार्य क्षमता हमारी विकसित होती है। तो योग माना खाली योगासन नहीं, लेकिन योग माना ध्यान, मेडिटेशन, मन की एकाग्रता, जिससे आंतरिक सशक्तिकरण होता है और उसी से हमारी स्पिरिचुअल इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, मेंटल इम्यूनिटी भी बढ़ेगी। और जहां ये दोनों इम्यूनिटी है तो फिजिकल इम्यूनिटी नेचुरली स्ट्रांग हो जाएगी। कैसे भी आने वाले समय में अनेक चुनौतियां आपके सामने आएंगी, लेकिन उन चुनौतियों में सक्सेसफुल होने के लिए ये तीनों इम्यूनिटी जितनी अधिक मात्रा में होगी उतना आप सहजता से सक्सेसफुल हो सकेंगे। तो इसीलिए आज सभी इस Media E-Conference के माध्यम से जो बातें आप सुन रहे हो, आशा करती हूँ आप भी अपने जीवन के अंदर यही प्रेरणा प्राप्त करेंगे कि फिजिकल इम्यूनिटी के साथ-साथ स्पिरिचुअल इम्यूनिटी और मेंटल इम्यूनिटी को भी अवश्य विकसित करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। om shanti.
बहुत विशेष धन्यवाद बीके उषा दीदी का।